तो आज हम हमारे लेसन Poets and Pancakes जो कि अशोक मित्रन जी के द्वारा लिखी गई है, पुस्तक थी माई ईयर्स विथ बॉस। उन्होंने एक किताब लिखी माई ईयर्स विथ बॉस, जिसका पब्लिकेशन 2001-2 में हुआ। इस पुस्तक के माध्यम से उन्होंने, जब वह जेमिनी स्टूडियो में कार्यरत थे, जब वहां पर वह काम कर रहे थे, उस वक्त के अपने एक्सपीरियंस के बारे में उन्होंने बताया कि जेमिनी स्टूडियो क्या था। जेमिनी स्टूडियो 1940 में इसकी स्थापना हुई, इसके संस्थापक थे मिस्टर एस एस वासन। और उस समय जेमिनी स्टूडियो, क्योंकि हमारा भारत देश बस आज़ाद ही हुआ था और उससे पहले ही इसकी स्थापना हो गई थी, और उस वक्त हमारे पास संसाधनों की, लोगों के बीच अंदर में कैसी कैसी भावनाएं थीं, लोग किस प्रकार से प्रतिक्रियाएं दिया करते थे, किन किन विचारों पर उनकी प्रतिक्रियाएं क्या क्या होती थी, इन सब चीजों के बारे में उन्होंने एक प्रयास किया है कि उस वक्त क्या हुआ करता था। इसमें उन्होंने कुछ पात्रों के माध्यम से, जैसे वो ऑफिस बॉय जिसका कि नाम नहीं उन्होंने बताया, जो सेकंड इन पोजीशन है जेमिनी स्टूडियो के कोथामंगलम सुब्बू, उनके बारे में उन्होंने कुछ बताया। उसके बाद उन्होंने वहां पे मोरल रिआर्मामेंट आर्मी के आगमन के बारे में बताया। फिर उन्होंने स्टेफन स्पेंडर के आगमन के बारे में बताया, जिसे कि कोई पहचान नहीं पाया था। इस प्रकार से उन्होंने यहाँ पर अपने व्यूज रखे कि उस समय की परिस्थितियों में हमारी सोच कैसी हुई करती हुआ करती थी, हमारे तौर तरीके क्या हुआ करते थे, हम किस प्रकार से एक नए एरा में प्रवेश कर रहे थे। तो इसमें आपको मैं एक समराइज कर देता हूँ, एक छोटी सी समरी आपको दे देता हूँ, जिससे आपको शायद समझने में और आसानी हो जाए। ये जो पोएट एंड Pancakes है, यह अंश है अशोक मित्रन जी के द्वारा लिखी गई पुस्तक माई ईयर्स विद बॉस का एक छोटा सा अंश है, जिसमें कि वो कहानी की शुरुआत करते हैं पेन केक के बारे में बताते बताते हुए कि पेन केक क्या था। जो पोएट एंड पेन केक है, उसमें से पेन केक एक मेकअप ब्रांड नेम था, जो कि उस समय जेमिनी स्टूडियो में ट्रक लोड्स में आया करता था। और पेन केक्स के बारे में उन्होंने बताया कि ग्रेटा गार्बो, उन्होंने इसका इस्तेमाल किया होगा, मिस गौहर, वैजयंती माला, और ये जितने भी पात्रों के नाम उन्होंने बताए जिन्होंने उसका इस्तेमाल किया होगा, उनके बारे में आप जान लें। ग्रेटा गार्बो 1920 से 1941 तक के वह फिल्म कैरियर में अपने एक्टिव रही। मिस गौहर 25 से 40 तक एक्टिव रही। वैजयंती माला उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ अड़सठ तक एक्टिव रही। मतलब ये 1940 से 1968 के बीच में ये जो पेन केक नाम का जो brand material, makeup brand material, वो बहुत ही पॉपुलर रहा, जिसे बड़ी बड़ी अदाकाराओं ने इस्तेमाल किया। लेकिन बताते हैं कि उन्नीस सौ उन्यासी के आते आते, क्योंकि रति अग्निहोत्री का जी का उन्होंने नाम लिया, जो कि जिनका जिनकी कैरियर की शुरुआत ही उन्नीस सौ उन्यासी से हुई थी, 1979 से हुई थी, जो आज भी एक्टिव है।
तब तक के उस ब्रांड नेम का नाम खत्म हो चुका था। उसके बाद वो जेमिनी स्टूडियो की स्थापना के बारे में बताते हैं कि वो कहाँ पे था, मद्रास सॉरी चेन्नई में। वह एक ऐसी बिल्डिंग के ऊपरे माले में था जो कभी माना जाता था कि वो रॉबर्ट क्लाइव का स्टेबल रहा होगा, मतलब उसका अस्तबल रहा होगा, उसका घुड़साल रहा होगा। उसके बाद वो मेकअप रूम के बारे में थोड़ा सा बताते हैं कि वो मेकअप रूम किस प्रकार का था। जैसे हमारे यहाँ आज नाइयों के दुकान हुआ करते हैं, खूब बड़ी बड़ी लाइटें लगी हुई हैं और इनकैंडेसेंट लाइट के स्पेशली उन्होंने इसके बारे में कोट किया है, एक ऐसा बल्ब जो फिलामेंट का बना होता है जिससे गर्मी उत्पन्न होती है और उस गर्मी शुदा बल्ब जो कि दर्जनों मात्रा में उसमें लगे हुए हैं, बहुत से आईने लगे हुए हैं, वहां पर जब आप मेकअप करवाएंगे तो आपके दुख की, आपके अंदर जो भयानक दुख होगा, फियरी मिजरी होगी, उसका अंदाजा लगाने के लिए उन्होंने कहा कि वह कितने तकलीफ में उस मेकअप को करवाया करते थे। उसके बाद उन्होंने बताया एक जो बंगाली बाबू थे जो शुरुआती दौर पे मेकअप रूम के जो इंचार्ज हुआ करते थे, वह सफल होने के बाद उसको जेमिनी स्टूडियो को छोड़ दिए। उसके बाद धरवार कन्नडिगा जो कि एक आंध्रा थे, उन्होंने मेकअप रूम का चार्ज लिया वहां से, और उनके जो साथीदार थे, उनके जो असिस्टेंट वगैरह थे, उसमें एक मद्रास इंडियन क्रिश्चियन थे, एक एंग्लो बर्मीज थे और कुछ लोकल तमिल्स थे। और यहाँ पे उन्होंने एक भारतीय एकता के प्रदर्शन को प्रदर्शित करने का प्रयास किया है और बताया है कि उस समय आप वहां पे एक नेशनल इंटीग्रेशन देख सकते थे, जो कि ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन ने उस समय के बहुत बाद से इस मुद्दे को उठाना शुरू किया। वह चीज जेमिनी स्टूडियो में शुरुआती दिनों से ही देखने में मिल, देखने को मिला करती थी। उसके बाद वो बताते हैं कि वह जो मेकअप किया करते थे, क्योंकि उस समय बहुत सी जो शूटिंग्स हुआ करती थी, बहुत सी क्या 95% जैसा कि उन्होंने बताया, केवल 5% शूटिंग्स ही बाहर हुआ करती थी, 95% शूटिंग्स जो है वो इंडोर हुआ करती थी और केवल 5% जो है वो आउटडोर हुआ करती थी। तो इंडोर शूटिंग्स के लिए मेकअप जो है वो बताना चाहते थे कि मस्ट हो जाया करता है, क्योंकि यहाँ पे कृत्रिम रोशनी में आपको कैमरे के सामने दिखना होता है तो आपको थोड़ा अलग दिखना होता है, सुंदर दिखना होता है। तो उस वही बताना चाहते हैं कि वहां पे सुंदर दिखने के लिए उन्हें मेकअप की आवश्यकता पड़ती थी, जो कि उन्हें सुंदरता के बजाय ओरिजिनल जी, वास्तविक जीवन में और भी बदसूरत बना दिया करता था। और उसके बाद वो वहाँ के पदक्रम के बारे में बताते हैं, हायरार्की के बारे में बताते हैं कि कौन किसका मेकअप किया करता था। ऐसा नहीं था कि कोई भी किसी का मेकअप कर ले रहा है, यहाँ पे बिल्कुल एक पदक्रम निश्चित था, एक हायरार्की तय थी जिसे कि बड़े ही स्ट्रिक्टली मेंटेन किया जाता था, जिसमें कि जो चीफ मेकर हुआ करते थे वो चीफ एक्टर्स और एक्ट्रेस, मतलब जो मुख्य अभिनेता या अभिनेता, सॉरी अभिनेता या अभिनेत्री हुआ करती, उनका मेकअप किया करते थे। और यहाँ पे उन्होंने बार बार मेकअप शब्द को अगली शब्द से डिनोट करने का प्रयास किया है, क्योंकि उन्होंने पहले ही बता दिया कि मेकअप जो था वह सुंदर कम बनाता था और भयानक ज्यादा बना देता था। और उसके बाद उनके जो नीचे के स्तर के दूसरे नंबर को होते थे वो सहनायक सहनायिकाओं का मेकअप किया करते थे, और उसके नीचे वाले फिर कॉमेडियंस का, फिर ऐसे धीरे धीरे धीरे। और यहाँ पर बताने का प्रयास किया है कि उस समय भी जेमिनी स्टूडियो में एक ऑफिस बॉय हुआ करता था। और उसके बाद उस ऑफिस बॉय का काम क्या हुआ करता था कि वो जो भीड़ में जो शूटिंग्स होती थी, वहाँ पे उन्हें अपने भीड़ में मौजूद लोगों का मेकअप करना होता था, जिसे वो बड़े से ड्रम में कुछ पेंट्स वगैरह जो मिला के मिक्स करके वह उनके ऊपर डाल दिया करते थे और उससे उनका मेकअप किया करते थे ताकि सारा चीज़ सुंदर दिखे, सब चीज़ यूनिफॉर्म दिखे। और उसके बाद वो मेकअप मैन के बारे में बताना शुरू करते हैं, जो पहला पात्र उन्होंने, जिसके बारे में उन्होंने डिस्क्राइब किया, वो ऑफ़िस बॉय ज़रूर था, लेकिन वो बॉय कहीं से भी नहीं था, वो एक अधेड़ उम्र का व्यक्ति था जो कि चालीस वर्षों के आसपास का था। और वह कुछ उम्मीदों के साथ जेमिनी स्टूडियो में आया था। किन उम्मीदों के साथ? कि वह राइटर बन जाए, डायरेक्टर बन जाए, लिरिक्स राइटर बन जाए, परंतु वह बना क्या? एक ऑफ़िस बॉय। और यहाँ पे बताते हैं उस समय उन्हें एक छोटा सा कमरा मिला था, क्यूबिकल, एक छोटा सा कमरा जिसमें कि फ्रेंच विंडोज़ थे। फ्रेंच विंडोज़ मतलब जो केवल बाहर की तरफ़ खुलते हैं, एक्चुअल वो विंडोज़ नहीं हुआ करते, वह डोर्स ही हुआ करते हैं। जैसे कि अपने लेखन में ही <clears throat> Ashok मित्रन जी ने बता दिया कि I didn't know at that time they were called French window. वो खुद नहीं जानते थे कि उन्हें वो फ्रेंच विंडो कहा जाता है। हम्म। और उस क्यूबिकल विंडो में वो बैठ के क्या काम किया करते थे? वो ऐसा काम किया करते थे जो कि बहुत मामूली काम था। क्या काम था कि वो अपने पेपर्स में से कुछ कटिंग काटते और उन्हें फ़ाइल करते और उनमें से बहुतों को तो उन्हें हाथ से लिखना पड़ता। और लोगों के साथ शायद उनके बॉसेस को भी लगता था कि वो जो काम जो कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, और इसीलिए कोई भी उनके कमरे में घुस जाया करता और उन्हें इस मामले में कि भाई आपको तो बड़ा काम करना चाहिए, आप कहाँ इन छोटे से काम में अपना समय खराब कर रहे हैं। और इसी प्रकार का जो सलाह मशविरा हुआ करता था, इसी प्रकार के जो भाषण जिनके तौर पर कहा है, वह ऑफ़िस बॉय भी यदा कदा रूप से जाकर अशोक मित्रन जी को दिया करता था, जो उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आता था। इसीलिए वह क्या मनाया करते थे कि रोज आउटडोर शूटिंग होती, क्योंकि आउटडोर शूटिंग होगी तो ये ऑफ़िस बॉय जाके बाहर में अपना काम करेगा और मेरे को परेशान नहीं करेगा। और फिर वो उस ऑफ़िस बॉय के बारे में बताते हैं कि वह एक व्यक्ति था वहाँ पर, कोथा मंगलम सुब्बू, जिससे कि बड़ा परेशान था, उससे बड़ा चिढ़ा करता था और उसके बारे में अच्छे विचार नहीं रखता था और उसे लगता था कि उसकी जितनी भी, उसके ऊपर जितने भी संकट आ रहे हैं, जितनी भी उसकी बदनामी हो रही है या उस स्टूडियो में जितने भी उसकी उपेक्षा हो रही है, वह सब इस कोथा मंगलम सुब्बू के कारण हो रही है। उसके बाद वो कोथा मंगलम सुब्बू के बारे में बताना करते हैं कि कोथा मंगलम सुब्बू क्या थे। वह नंबर टू थे, मतलब बॉस के बाद दूसरे नंबर के व्यक्ति जेमिनी स्टूडियो के वो कोथा मंगलम सुब्बू थे। और कोथा मंगलम सुब्बू और उस ऑफ़िस बॉय के बीच में वो कंपेयर करते हैं तो दोनों के कंपैरिजन में ऑफ़िस बॉय ही बीस निकलता है और कोथा मंगलम सुब्बू ही उन्नीस पड़ जाते थे। क्यों? क्योंकि ना तो उन्हें अच्छी शुरुआत मिली थी उस ऑफ़िस बॉय के अनुसार, ना तो वो ऑफ़िस बॉय के तुलना में पढ़े लिखे थे, लेकिन फिर भी वह एक अच्छी परिस्थिति में थे। और उसका कारण क्या बताते हैं? By virtue of being born a Brahmin, क्योंकि वह एक ब्राह्मण व्यक्ति थे और इसीलिए उन्होंने कहा अ वर्च्यू इनडीड। वास्तव में ब्राह्मण होना एक खासियत थी। यहाँ पे उन्होंने एक कास्ट डिस्क्रिमिनेशन की भी बात की है, जातिवाद और जाति भेद की भी बात यहाँ पर रख दी है। और इसी कारण उसे बड़े बड़े लोगों के साथ उठने बैठने का मौका मिलता और उसकी खुद की भी ये क्षमता थी कि वह कई फ्लॉप फिल्म्स बना चुका था, लेकिन उसके बावजूद वह खुश रहा करता था। मतलब he was a always cheerful man, वो हमेशा खुश रहा करता था। और उसकी खासियत क्या बताते हैं कि वह खुद कभी कुछ नहीं करता था। He could never do things on his own, वह खुद कुछ नहीं करता था। He has he always had work for somebody, उसके पास हमेशा किसी न किसी के लिए कुछ ना कुछ काम था, मतलब वो सबको काम ही देता रहता था। लेकिन वो अपने काम के प्रति इतना ईमानदार था और उसकी जितनी भी क्रिएटिविटी थी, कि जितनी भी रचनात्मकता थी उसके अंदर, वह सभी उसके मालिक के फायदे के लिए। मतलब अगर उनके पास, अगर आप कोई मुद्दा लेके आए, कोई काम लेके आए, तो उनके पास हमेशा उस काम के विकल्प उनके पास रहा करते थे। कि इनके पास? सुब्बू के पास। और ऐसा माना जाता है कि वह फिल्म इंडस्ट्री के लिए इतने ज्यादा माहिर थे कि उनके बिना फिल्म बना पाना ही शायद संभव नहीं होता। और वही एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने उस जेमिनी स्टूडियो को दिशा और नाम और अर्थ दोनों दिया था। और सुब्बू के बारे में कुछ और खासियत वो बताते हैं कि वो एक कवि भी थे जो कि अपनी कविताएं बिल्कुल जानबूझकर सोच समझकर लोगों के बीच ही बोलना पसंद किया करते थे। और वह इतने ज्यादा उदार दिल के थे कि वह जिससे भी मिलते उससे वह प्रेम करने लगते, उसके वो उससे वो सहानुभूति रखने लगते। जिसका नज-, जिसका एग्जाम्पल क्या दिया कि उनके घर में अगर आप जाते तो वहां पे उनके नियर्स एंड डियर्स को छोड़ के उनके दूर दराज के पहचान वाले लोग भी उनके घर में रह रहे हैं, खा रहे हैं। और इतना कुछ, इतने उदार दिल होने के बावजूद, चैरिटेबल एंड इम्प्रोविडेंट, उदार और उड़ाऊ, खर्चीले होने के बावजूद उनके दुश्मन थे। ये आश्चर्य की बात थी। अशोक मित्रन जी कहते हैं ये आश्चर्य की बात थी कि इतना अच्छा आदमी और फिर भी उसके दुश्मन है। तो बताते हैं शायद हो सकता है उसका कारण ये हो कि वो हमेशा अपने बॉस के साथ रहते हैं और उनके बड़े अंतरंग हैं, या फिर उनका जो तौर तरीका है वह चापलूसों की तरह लोगों को लगता है, और क्योंकि वो हमेशा हर परिस्थिति में अच्छा बोलने की आदत रखते थे, वो कभी किसी को कुछ बुरा नहीं बोलते थे। और शायद इसीलिए वो जो ऑफिस बॉय है वह सुब्बू जी के लिए अच्छे विचार नहीं रखता था। और सुब्बू जी के बारे में उन्होंने बताया कि सुब्बू जी रहते तो अपने मालिक के साथ में थे, लेकिन उनका जो नाम था वह किस रजिस्टर में था? उस जेमिनी स्टूडियो में स्टोरी डिपार्टमेंट के रजिस्टर में, मतलब वो स्टोरी डिपार्टमेंट से बिलोंग करते थे। और उस स्टोरी डिपार्टमेंट में फिर बताते हैं कि वहां पे बहुत से लेखक और कवि थे, और जिसमें कि एक लॉयर भी था, जिसके बारे में कहा जाता है कि एक लॉयर क्या होता है, एक लीगल एडवाइजर होता है आपका कानूनी। लेकिन लोग हमेशा उससे उसको उल्टा मानते थे, क्योंकि उसके साथ भी एक घटना उसने उस, उसने एक घटना घटाई थी जिसमें हुआ क्या था कि एक अभिनेत्री अपने प्रोड्यूसर को बुरा भला कह रही थी और उसी वक्त उस लॉयर ने क्या कर दिया, कैमरा चालू कर दिया चोरी से, और उसके सारे हरकतों को अभिनेत्री के उसने रिकॉर्ड कर लिए। और बाद में जब वो अभिनेत्री शांत हो गई तो उन्होंने उस रिकॉर्ड को चालू कर दिया। वह अभिनेत्री इतना ज्यादा शर्मिंदा हो गई अपनी हरकत को देख के उस कैमरे में, उन्हें शायद इसका एहसास नहीं था कि मैं इतना बुरा काम कर रही हूँ। वो इतना डिप्रेस्ड हो गई कि उन्होंने एक्टिंग का कैरियर ही छोड़ दिया और दोबारा कभी वो जेमिनी स्टूडियो नहीं आई। मतलब एक वकील का काम <laughs> किसी को कानूनी सलाहकार दे के उसे बचाने का होता है, और उसने यहाँ पे एक अभिनेत्री का क्या किया था, पूरा कैरियर ही तबाह कर दिया था। इसीलिए उसे हमेशा अपने काम के अपोजिट माना जाता था। अब उनके पहनावे के बारे में बताते हैं और अपने जेमिनी स्टूडियो के सभी लोगों के पहनावे के बारे में बताते हैं। अशोक मित्रन जी सभी लोग क्या पहनते थे? खादी की धोती पहनते थे और एक ओवर साइज्ड शर्ट्स पहनते थे। लेकिन हमारे जो लीगल एडवाइजर थे, उनका पहनावा हुआ करता था, वो कोट पैंट पहनते थे और एक ऐसा जैकेट पहनते थे, एक ऐसा कोट पहनते थे जिसमें बहुत से तार वार झालर वालर लगे हुए होते थे। और वो बड़े ही कोल्ड लॉजिक के आदमी थे, मतलब ठंडी विचारधारा के व्यक्ति थे और वह हमेशा तटस्थ रहना ही पसंद किया करते थे। और उनको भी यह अपॉर्चुनिटी मिली हुई थी, जैसे कि जेमिनी स्टूडियो के लगभग लगभग सभी को यह मौका मिलता था कि वह खुद की अपनी मूवीज बना सके, तो ये जो मौका था यह उन लॉयर को भी मिलता था जो कि अपनी मूवीज बनाया करते थे। लेकिन सारे संसाधन उपयोग करने के बाद भी उनकी मूवियां बहुत ज्यादा अच्छी नहीं चली और उनसे उन्होंने उतनी कमाई नहीं की। और एक दिन बॉस मतलब एस एस वासन जी ने क्या किया, उन्होंने उठाकर वह स्टोरी डिपार्टमेंट ही बंद कर दिया और इस प्रकार से उस लॉयर का उस जेमिनी स्टूडियो में समापन, कैरियर का समापन हो गया। और यहाँ पे उन्होंने एक सार्काज्म भी किया है कि ऐसा शायद मानव इतिहास में पहली बार हुआ होगा कि कवियों को उनके घर जाने को बोला गया और एक वकील ने अपनी नौकरी खो दी, क्योंकि वकील, वकीली एक ऐसा पैसा, पेशा है जो शायद कभी भी खत्म नहीं होता। अब जेमिनी स्टूडियो के बारे में और थोड़ा सा वो बताते हैं कि जेमिनी स्टूडियो बहुत से जाने माने कवियों का, लेखकों का और फ्रीडम फाइटर्स का अड्डा हुआ करता था। फेवरेट हॉन्ट, मतलब अक्सर आया जाया करते थे वहां पे ये लोग, जिसमें S D S Yogi R, Sangu Subramaniam, Krishna Shastri, Hridaynath Chattopadhyay. और वहां का जो मैच था वो बड़ा शानदार था, जहां पे आपको दिन भर और रात में भी कुछ समय में आपको कॉफीज, बड़ी अच्छी कॉफीज मिल सकती थी। और जेमिनी स्टूडियो के सदस्यों की सोच के बारे में उन्होंने बताया है कि वो गांधी जी को बड़ा मानते थे, परंतु राजनीतिक तौर पे नहीं। क्यों? क्योंकि उनकी जो सोच थी वो कम्युनिज्म से थोड़ा विरोधी थे, वो राजनीति से दूर रहते थे, क्योंकि वो जो कम्युनिज्म शब्द था, साम्यवाद जो शब्द था, उसके बड़े विरोधी थे, क्योंकि वो कम्युनिस्ट लोगों को नास्तिक तौर पे माना करते थे और बड़े ही बुरे विचार के लोग माना करते थे। ऐसा क्यों था? क्योंकि उस समय दक्षिण भारत के लगभग लगभग सभी इलाकों में ये जो बात थी वह बड़ी बुरी तरीके से फैली हुई थी, यह विचार कि कम्युनिस्ट लोग अच्छे नहीं होते, और इसीलिए शायद वो जो जेमिनी स्टूडियो के लोग थे वो अभी कम्युनिस्ट लोगों को अच्छा नहीं मानते थे। और उसी वक्त क्या हुआ, Frank Buchman, sorry Frank Buchman की मोरल रीआर्मामेंट आर्मी मद्रास आई और वहां पे जेमिनी स्टूडियो ने उनका स्वागत किया। कुछ लोग तो उसे सर्कस की तरह मानते थे, लेकिन एक्चुअली वो सर्कस वाले नहीं थे, वो प्लेज वगैरह किया करते थे, नाटक करके घूम घूम के नाटक किया करते थे। और उन्होंने मद्रास में भी कुछ अच्छे नाटक खेल दिखा, अपना नाटक दिखाया, अपना मंचन किया अपने कार्यक्रमों का। और वहां पे दर्शक दीर्घाओं के बारे में बताया कि दर्शक दीर्घाओं में 600 तो जेमिनी स्टूडियो के लोग ही हुआ करते थे और कुछ और आसपास के लोग आ जाया करते थे। और उन नाटकों में बहुत ज्यादा कुछ जानने देखने के लिए नहीं होता था, उनकी कहानियां उतनी ज्यादा खास नहीं हुआ करती थी, परंतु उनके जो सेट्स थे और उनके जो कॉस्ट्यूम थे, उनका जो पहनावा था, उनके जो नाटक मंचन करने का जो सेट हुआ करता था, वो बड़े शानदार हुआ करते थे। वो इतने शानदार हुआ करते थे जिसे जोथम वैली के नाम से कहा जाता है कि आने वाले कई सालों तक के जितने भी तमिल प्लेज हुए, उसमें जो सूर्योदय और सूर्यास्त, सनराइज और सनसेट का जो सीन हुआ करता था, वह जोतम वैली के ही आधार पर हुआ करता था। कुछ सालों के बाद यह जानकारी जेमिनी स्टूडियो और अशोक मित्रन जी को प्राप्त हुई कि एक्चुअली वो जो एमआरए था, मोरल रिआर्मामेंट आर्मी थी, वो एक काउंटर मूवमेंट चला रहे थे इंटरनेशनल कम्युनिज्म के खिलाफ। और जो मिस्टर वासन जैसे जो बॉसेस हुआ करते थे, वो उनके हाथ की कठपुतलियाँ बन गए। यहाँ पर हाथ की कठपुतलियाँ बनाने का मतलब था कि वो बिना जानकारी के उनकी मदद कर दी, जिससे उनका फ़ायदा हो गया। लेकिन कहते हैं यहाँ पे इतना कुछ करने के बाद भी ना तो मिस्टर वासन जैसे बॉसेस को कोई फ़र्क पड़ा, ना उनके व्यवसाय में कोई फ़र्क पड़ा। तो उनको इससे कोई मतलब नहीं था कि वो एमआरए है कि नो एमआरए है, कि वो इंटरनेशनल कम्युनिज्म है कि इंटरनेशनल कम्युनिज्म के खिलाफ है या नहीं है, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था, उनको अपने पैसे से मतलब हुआ करता था। और इन सब चीज़ों के बीच में जो जेमिनी स्टूडियो का स्टाफ था, उसने इसका बड़ा आनंद लिया। उन्होंने बढ़िया 200 लोगों को, जो कि अलग अलग देश से थे, 20 देशों से थे, 20 नेशनलिटीज से उस एमआरए के सदस्य थे, जो अलग अलग रंगों के और अलग अलग साइजों के थे, उनको उन, उनकी आवभगत करके जेमिनी स्टूडियो वालों को बड़ा मज़ा आया, क्योंकि वो अपने दैनिक कार्य जिनसे वो ऊब चुके थे, उससे उनको कुछ दिन के लिए आराम मिल गया था। फिर वो बताते हैं कुछ महीनों बाद खबर आई कि एक नया व्यक्ति हमारे यहाँ आ रहा है। सब बड़े आश्चर्यचकित थे कि कौन है वो, तो बताया गया कि वो कोई पोएट है। लेकिन जेमिनी स्टूडियो वाले गिनती के Poets के बारे में जानते थे, जिसमें वर्ड्सवर्थ, टेनिसन जैसे लोग थे, और कुछ अच्छे पढ़े लिखे लोग ईट्स, शैली और बैरोन के बारे में जानते थे, और कुछ दो चार लोग हल्का फुल्का टी एस इलियट के बारे में जानते थे। <clears throat> और वो बड़े कंफ्यूज थे कि ये जो आ रहा है वो कौन है भाई, क्योंकि इसके बारे में वो नहीं जानते थे। कुछ लोग अंदाजा लगाने लगे कि वो कवि नहीं होगा, वो पोएट नहीं होगा, वो कोई एडिटर होगा, क्योंकि हमारे जो बॉस हैं वो भी एडिटर हैं, वो भी एक तमिल वीकली आनंदा विकटन के लिए एडिटिंग का काम करते हैं, एडिटर का काम करते हैं। लेकिन इसमें भी शंका थी, क्योंकि मद्रास में, चेन्नई में बहुत से ब्रिटिश पब्लिकेशंस के ऑफिसेस थे, लेकिन वहां पे जो डेली पब्लिक, वहां पे जो कवि आ रहे थे, उनकी आओ भगत के लिए जो सबसे ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे थे, सबसे ज्यादा आतुर थे, वो द हिंदू नाम के डेली अखबार के टॉप के लोग थे। तो उन्हें लगा कि ये पक्का किसी ना किसी डेली अखबार के एडिटर होंगे। लेकिन जेमिनी स्टूडियो में से जो सबसे ज्यादा जानकार थे, जिसमें अशोक मित्रन भी शामिल थे, वो सिर्फ दो ही डेली न्यूज के बारे में जानते थे, वो थे the Manchester guardian और the London times. लेकिन इन दोनों के एडिटर तो वो नहीं थे, तो आखिर वो कौन थे?
आखिरी में एक दिन आता है, दोपहर के चार बजे वो एडिटर या पोएट जो भी है वो पहुँचते हैं, उनको देखते हैं बड़े लंबे चौड़े, एकदम अंग्रेज़ की तरह, एकदम सीरियस मूड में, गंभीर स्वभाव के साथ वो आते हैं। फिर उनके जो बॉस है वो कुछ भाषण देते हैं और उनके भाषण को सुन के ये लगता है कि वो भी, उनके जो बॉस है मिस्टर एस एस वासन, वो भी उस आने वाले एडिटर के बारे में बहुत ज़्यादा कुछ नहीं जानते। उसके बाद उस एडिटर की बारी एडिटर की बारी आती है या पोएट जो भी है वो उसकी बारी आती है, वो भी भाषण देते हैं, लेकिन उनका जो बोलने का लहजा था, उनके जो शब्द वो जो बोल रहे थे, जो भाषा इस्तेमाल कर रहे थे, वो जेमिनी स्टूडियो के लोगों को समझ में नहीं आती और वो बिल्कुल ही चक्कर खा के रह जाते हैं कि आखिर हो क्या रहा है, ये हो है कौन, बोल क्या रहा है, उनको कुछ समझ में नहीं आता। भाई एक अंग्रेज कवि जेमिनी स्टूडियो में आया क्यों है, क्योंकि हम लोग तो ऐसा कुछ बनाते नहीं है, हमारा तो ये काम भी नहीं है, हम तो छोटे मोटे लोगों के लिए मूवीज वगैरह बनाते हैं। और इतना ही आश्चर्यचकित वो पोएट भी था, उसको भी समझ में नहीं आता, वो भी चक्कर में था कि मैं किनके बीच में आ गया हूँ। और इस पूरे घटना के बीच में उस पोएट का आना क्या हो गया, एक राज बन के रह गया कि आखिर वो जेमिनी स्टूडियो में आया क्यों था। उसके बाद अशोक मित्रन जी बताते हैं कि वो कुछ सालों के बाद और उनके अंदर लेखन की बड़ी इच्छा पैदा हुई। बताते हैं कि उनके अंदर लिखने की बड़ी इच्छा पैदा हुई और वो भी कुछ प्रोज लिखना चाहते थे। तो उन्होंने एक दिन एक खबर पढ़ी जो कि द हिंदू में पब्लिश हुई थी कि the encounter नाम की एक पीरियोडिकल एक पत्रिका है जो एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज कर रही है। तो उसके बारे में जानकारी लेने के लिए ब्रिटिश काउंसिल लाइब्रेरी जाते हैं, वहां वो देखते हैं कि कुछ इस इनकाउंटर की कुछ कॉपियां ऐसी पड़ी हुई है उस पत्रिका की। उस पत्रिका को उठाकर देखते हैं तो उसमें उन्हें किसका नाम दिखता है, उसके एडिटर के रूप में स्टीफन स्पेंडर जी का नाम दिखता है। वो बिल्कुल खुश हो जाते हैं कि अरे इनको तो मैं जानता हूँ, मेरा काम बन जाएगा। और वो बिल्कुल फटाफट अपने मैन्यूस्क्रिप्ट डाल के वो सीधा कहाँ भेज देते हैं, लंदन भेजते हैं। और वो सोचते हैं कि जैसा मैं सोच रहा हूँ वैसा ही स्टेफन स्टेम्बर स्पेंडर भी सोच रहे होंगे। और कुछ सालों के बाद जब उनका काम जेमिनी स्टूडियो से खत्म हो गया, जब वो काम छोड़ चुके थे, तो उनके पास समय तो हुआ करता था पर पैसे नहीं हुआ करते थे। मतलब उनकी आर्थिक स्थिति बहुत ज्यादा अच्छी नहीं थी, ये वो बताना चाहते हैं। और एक दिन घूमते घूमते उन्हें दिखता है कि मद्रास माउंट रोड के पोस्ट ऑफिस के सामने में पचास पचास पैसे में कुछ किताबें बिक रही हैं। वो उस किताब को खरीदते हैं और उस किताब का नाम क्या होता है, the God that failed, जिसे कि छह, जिसमें कि छह राइटर्स की कुछ एसेज थे। जिस जो छह राइटर्स कौन कौन थे, Andre Gide, Richard Wright, Ignazio Silone, Arthur Koestler, Louis Fischer and Stephen Spender. और जैसे ही स्टीफन स्पेंडर का नाम वो सुनते हैं, वो पुस्तक उन्हें बड़ी ही महत्वपूर्ण लगने लगती है और वह उसे खरीद लेते हैं। और अब उनको समझ में आता है कि ये जो स्टीफन स्पेंडर थे वो वास्तव में कौन थे। तो पूरी कहानी में को बताने का मतलब सिर्फ ये था कि हम आने वाले समयों में क्या होंगे, हमसे जो मिला हो सकता है हम उसे कभी-कभी न जान पाए, लेकिन वह महत्वपूर्ण व्यक्ति हो सकते हैं। और इसी प्रकार से उन्होंने अपने इस छोटे से अंश को यहाँ पर समाप्त किया।